वेल डन, विनायक करके आया है। ओके, चलिए तो देखिए थ्योरम्स को रिकॉल करते हैं। सबसे पहला थ्योरम था टेन पॉइंट, थ्योरम तो टेन पॉइंट वन से शुरू हुए थे, टेन पॉइंट थ्री से हम रिकॉल करते हैं। टेन पॉइंट थ्री में कह रहा था कि the perpendicular from the centre of a circle to a chord bisect the chord. ठीक है, कह रहा था कि अगर कोई कॉर्ड ले रहे हैं और उस कॉर्ड पर हम क्या कर रहे हैं, सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं, कर रहे थे, तो वो क्या कर रहा था, वो आपके कॉर्ड को बाइसेक्ट कर रहा था, that means two equal halves में डिवाइड कर रहा था। ये था थ्योरम, थ्योरम टेन पॉइंट थ्री। और थ्योरम टेन पॉइंट फोर जो था ये कन्वर्ज ऑफ टेन पॉइंट थ्री था। ये क्या था, converse of ten point three. That means any line passing through the centre of the circle if bisects the chord of a circle then the um, then that line must be perpendicular. ठीक है, line drawn through the center of a circle, circle के सेंटर से पास करे to bisect a chord, chord को बाइसेक्ट करता है is perpendicular to the chord. वो क्या होता है, कॉर्ड पर परपेंडिकुलर भी होना चाहिए। वॉइस क्लियर नहीं है क्या? Everyone please write, is voice is clear to everyone? Write yes और नो। दो ही तीन लोग का रिप्लाई आया, और लोग कीजिए। अच्छा लैग हो रहा है, नेटवर्क इश्यू होगा, अभी तुरंत ठीक भी हो जाएगा maybe, just wait one minute. Okay, अब वॉइस क्लियर है क्या? राइट यस और नो अगेन।
चलिए अब क्लियर हो गया सभी लोगों का, ठीक है। तो देखते हैं थ्योरम 10.5। 10.5 कह रहा है कि there is one and only one circle passing through three non collinear points. Three non collinear point से सिर्फ और सिर्फ एक सर्कल पास कर सकता है। हमने इसको भी डिटेल में देखा था और इसका जो प्रूफ था वो थ्योरेटिकल प्रूफ था, ठीक है। नेक्स्ट थ्योरम 10.6 ये था कि equal chords of a circle, equal, equal chords of a circle और, और of concurrent circles are equidistance from centre. कह रहा था कि अगर दो कॉर्ड्स ले रहे हैं किसी सर्कल में या किसी दो सर्कल में, तो सेंटर से उसकी, और दोनों कॉर्ड क्या हो, इक्वल लेंथ के हो, तो उसके सेंटर से जो दूरी होगी वो भी इक्वल होगी। यही हम लोग इस, ये भी देखा था। और थ्योरम 10.7 जो होगा वो कन्वर्ज होगा, कन्वर्ज होगा, कन्वर्ज होगा 10.6 का। इसमें कह रहा था कि कोई भी दो कॉर्ड, कोई भी दो कॉर्ड जो इक्विडिस्टेंट फ्रॉम, इक्विडिस्टेंट हो from the centre of the circle से, कोई भी दो कॉर्ड जो इक्विडिस्टेंट हो from the centre of the circle, वो दोनों कॉर्ड क्या होंगे, इक्वल इन लेंथ होंगे, ठीक है। तो इतना क्लियर है, क्लियर है क्या सभी को? ठीक है, इतना क्लियर भी होना चाहिए because हम लोगों ने इसका प्रूफ वगैरह ऑलरेडी देखा हुआ है, ठीक है। आते हैं अपने एक्सरसाइज पे, एक्सरसाइज पे एक्सरसाइज 10.4 का क्वेश्चन नंबर 2 एंड 3, कोई डाउट हो तो बताइए। टू एंड, टू एंड 3 सभी लोग का हो गया कि बताना है? नहीं हुआ होगा तो बोलिएगा नहीं हुआ है, ठीक है। हम लोग देखेंगे क्योंकि इसके क्वेश्चंस बहुत अच्छे अच्छे हैं, ठीक है। आयुष का क्वेश्चन नंबर 2 है, और बाकी से हो गया है क्या? और सभी लोगों ने कर लिया है? राइट यस और नो एवरीवन? 5-6 लोग हो ही भाई, सभी लोग, सभी लोग कमेंट कीजिए तो। विनायक है, अनुष्का क्वेश्चन नंबर 2, ओके क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, कह रहे हैं कि if two sir, if two equal chords of a circle intersect within the circle, okay कोई नहीं, intersect within the circle, prove that the segments of one chord are equal to corresponding segment of the other chord, segments of the other chord। ठीक है, कह रहा है कि कोई एक सर्कल है, क्या है भाई, कोई एक सर्कल है, इस सर्कल में कोई भी दो कॉर्ड ले रहे हैं और दोनों कॉर्ड कैसे होने चाहिए, इस सर्कल फिर से ले ले रहे हैं, ठीक है, ये कोई सर्कल है और इस सर्कल में कोई दो कॉर्ड है। सपोज कीजिए कि यहाँ पर एक कॉर्ड हमने लिया ए बी और दूसरा कॉर्ड ले लेते हैं, एक कॉर्ड मान लीजिए हमने लिया क्या, ए बी, और दूसरा कॉर्ड लिया हमने मान लीजिए सी डी। दूसरा कॉर्ड क्या ले लिया, सी डी। इस सर्कल का कहीं पर सेंटर होगा भाई, सेंटर मान लीजिए ओ ले लिया, और ये मान लेंगे किसी पॉइंट, किस पॉइंट, इस पॉइंट का नाम दे देते हैं, इस पॉइंट का नाम दे देते हैं पी। इसने पी पर इंटरसेक्ट किया, ठीक है। यही कह रहा था क्वेश्चन कि दो सर्कल्स, दो कॉर्ड्स है किसी सर्कल के और दोनों इक्वल लेंथ के हैं, दोनों इक्वल है, यानी कि ए बी का लेंथ जो है वो सी डी के लेंथ के बराबर है, और कह रहा है कि वो एक सर्कल के अंदर ही एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो इंटरसेक्ट कर रहे होंगे तो किसी पॉइंट पी पर हमने मान लिया कि वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो आपको दिखाना है कि ये एपी जो होगा वो डीपी के बराबर होना चाहिए, ठीक है। इसके कॉरेस्पॉन्डिंग सेगमेंट, सेगमेंट कौन सा होगा, एपी और पीबी, और इसका सीडी के जो सेगमेंट होंगे सीपी और सीडी, ये दोनों इक्वल्स होने चाहिए। तो आप लिखोगे कि let, let A B and C D be two, be two chords, be two chords such that be two chords, uh, यहाँ पे ये लिख देते हैं, be two chords intersects, intersects each other, each other at P, at P, ठीक है, या at point P कर देते हैं, intersect each other at point P, ठीक है। इस पॉइंट P के लिए हम लोग लिख देते हैं lies within the circle, ठीक है भाई, क्योंकि कह रहा है कि ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं कहां पर, सर्कल के अंदर, within the circle, within the circle. And यहां दिया हुआ है कि ए बी जो है, ए बी जो है वो सी डी के बराबर है, ये दिया हुआ है। आपको प्रूफ करना है, proof that प्रूफ that क्या प्रूफ करना है कि एपी जो है वो पीडी के बराबर हो एंड दूसरा पार्ट, दूसरा सेगमेंट कौन सा होगा, पीबी जो है वो किसके बराबर हो, पीबी जो है वो पीसी के बराबर हो। ये प्रूफ। इतना सभी को समझ में आया क्या? ठीक है, ये जो जो मैंने लिखा है इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये जो क्वेश्चंस कह रहा था बस मैंने वही पार्ट लिखा है। ठीक है, अब देखो आपको करना क्या होगा, आप यहां से इस सर्कल के सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लीजिए एपी पर और एबी पर और यहां पर ये सीडी पर। ठीक है, तो लिखेंगे, तो ये परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया भाई हम लोगों ने। पर इसका नाम दे देते हैं एम और इसका नाम दे देते हैं क्या, एन, इसका नाम एन दे देते हैं। ठीक है, और इस ओपी को ज्वाइन कर देते हैं, ओपी को क्या कर लेते हैं, ज्वाइन कर लेते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आते हैं, यहाँ पे लिखेंगे कंस्ट्रक्शन में हमने क्या क्या किया, कंस्ट्रक्शन में हमने क्या क्या किया, हमने किया भाई कि draw, draw what, O M perpendicular to A B, O M perpendicular to A B and, and what, O N perpendicular to C D, ये हमने किया। और साथ ही साथ यहां पर ज्वाइन, ज्वाइन ओपी, ओपी को भी ज्वाइन कर लिया। ठीक है भाई, ओपी को भी ज्वाइन कर लिया। अब आते हैं प्रूफ वाले पार्ट में, प्रूफ वाले में। ठीक है, देखिए यहां पर, यहां पे ये कह सकते हैं कि ए बी जो है वो किसके बराबर है, सी डी के बराबर है। ये, ये कैसे आप कह रहे हो, क्योंकि ये बात गिवन है यहाँ पर, ये गिवन है। और यहाँ पर आप बोल सकते हो कि सिंस ओ एम जो है वो परपेंडिकुलर है किस पर, ओ एम जो है परपेंडिकुलर है ए बी पर, ए बी पर। This implies आप कह सकते हो कि ये जो ए एम होगा, ए एम ये क्या होगा, एम बी के बराबर होगा, एम बी के बराबर होगा। ये स्टेटमेंट क्लियर है क्या सभी को? राइट येस और no everyone, everyone please write yes और नो। चलिए इसको इक्वेशन वन एज्यूम कर लेते हैं हम लोग, इसको इक्वेशन वन एज्यूम कर लेते हैं। सिमिलरली आप ये कह सकते हो कि ओ एन जो है वो परपेंडिकुलर है सी डी पर, ओ एन जो है परपेंडिकुलर है सी डी पर, तो यहाँ से आप ये कहोगे कि, यहाँ से ये आप कहोगे this implies आपको क्या मिलेगा यहाँ पर कि एन डी जो होगा, एन डी वो किसके बराबर होगा, एन सी के बराबर होगा। एन डी जो होगा एन सी के बराबर होगा, एन डी या डी एन, एन डी जो होगा वो एन सी के भी बराबर होगा, ठीक है, क्योंकि अगर कोई भी लाइन जो सेंटर से परपेंडिकुलर होती है वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करती है, ये हमने थ्योरम्स देखा था, ठीक है। अब आते हैं कि भाई एम जो और ये सभी जो ये half of, half of A B भी होगा, ए बी नहीं सॉरी सी डी लिखेंगे ना, ए बी नहीं, हाफ ऑफ सी डी होगा, हाफ ऑफ सी डी होगा। और यही बात यहाँ पर भी बोल सकते हैं भाई कि ये जो होगा हाफ ऑफ, ये किसके बराबर होगा, this, uh, this is half of, यानी कि ए एम जो होगा, ए एम इक्वल्स टू आपने एम बी लिया हुआ है, एम बी, तो ये half of, half of A B भी होगा, ए बी का आधा होगा, ठीक है। अब सिंस हमने लिया हुआ है, क्या लिया हुआ है कि हमें दिया हुआ था ए बी जो है सी डी के बराबर है, this implies half of A B जो होगा वो भी हाफ ऑफ सी डी के बराबर होगा। बताइए तो मान लीजिए दो क्वांटिटी है, दोनों क्वांटिटी इक्वल है तो दोनों का हाफ भी तो इक्वल होगा भाई, दोनों का हाफ भी इक्वल होगा, इसलिए हम कह सकते हैं कि therefore half of A B जो था वो ए एम के बराबर था और हाफ ऑफ सी डी जो होगा वो एन डी के बराबर होगा, तो ये हमने लिख लिया, ठीक है। इसका नाम टू रख देते हैं, इसका नाम टू रख देते हैं। अब आते हैं इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल की बात करते हैं, ट्रायंगल ओ पी एम और ओ पी एन में, triangle O P M and O P N में, in triangle O P M and ट्रायंगल ओ पी एन में, ओ पी एन में, ठीक है। आप कह सकते हो कि angle O M P, O M P equals to angle O N P. देखिए तो यहां पर हमने लिखा ओ एम पी ये 90 डिग्री है और ओ एन पी ये भी 90 डिग्री है। 90 डिग्री है तो कैसे लिखेंगे, ईच ऑफ 90 डिग्री, दोनों क्या है 90 डिग्री है। और ये बात आप कह पा रहे हो बाय कंस्ट्रक्शन के through, by construction, by construction, ठीक है। और साथ ही साथ कहेंगे कि ओपी जो होगा वो ओपी के बराबर होगा, क्योंकि ये दोनों में कॉमन है भाई, दोनों में कॉमन है, दोनों में कॉमन है। अब देखिए तो यहां पर हम कह सकते हैं कि OM जो होगा वो ON के बराबर होगा क्या? इस बात से एग्री कर रहे हो सभी लोग? ये OM जो है यानी कि ये जो लेंथ है, ये OM जो लेंथ है वो OM के बराबर, OM जो लेंथ है ON के बराबर होगा क्या? एवरीवन राइट यस और नो? सभी लोग यस और नो लिखिए। गुड। चलो अंशु आप बताओ तो क्यों इक्वल होगा? OM equals to ON हमने क्यों लिखा हुआ है?
Because perpendicular on equal chords are equal.
नहीं, थोड़ा सा स्टेटमेंट गलत है। और, और कोई आयुष आप बताओगे? आयुष ऐसे बोलेंगे, आंसर सही है लेकिन बोलने का तरीका ऐसे बोलेंगे, परपेंडिकुलर से मतलब नहीं है, बोलेंगे कि equal chords are equidistant from the centre of the circle. Equal chords are, तो लिखेंगे since, since chords are equal, chords are equal, so distant from the center, from the center of the circle, of the circle, ठीक है भाई, ऑफ द सर्कल। तो जैसे ये कर दिया तो ये जो ट्रायंगल हो गया, triangle what O M P is congruent to triangle O N P. सभी लोग क्राइटेरिया लिख दीजिए, तो क्राइटेरिया लिखिए O P M, O P N, और यहाँ पर थोड़ा सा गलती हो गया, ओ कौन सा था, ओ पी एन। क्राइटेरिया सभी लोग लिखिए, तो किस क्राइटेरिया से ये कॉन्ग्रुएंट होगा। वेल डन अंशु कुमारी सही आंसर, अनुष्का सही answer. By RHS criteria, by RHS criteria, ठीक है। अब जैसे ही ये हमने इक्वल दे दिया तो हम ये कह सकते हैं कि आपका जो ये जो पार्ट है, कौन सा पार्ट, ये एमपी जो होगा, एमपी वो जो होगा पीएन के बराबर होगा क्या, यानी एमपी बराबर, यानी पीएम बराबर पीएन हो जाएगा। इससे हम कह सकते हैं देयरफॉर पीएम जो होगा वो इक्वल होगा पीएन के। और ये बात कैसे कह पाओगे, बाई सीपीसीटी, सीपीसीटी, ठीक है। और इसका आप एक थ्री नाम दे दोगे, इसको इक्वेशन थ्री दे दोगे। अब क्या करोगे, इक्वेशन टू और थ्री को ऐड कर लीजिए, इक्वेशन टू और थ्री को ऐड कर लीजिए। तो इक्वेशन टू को ऐड कर रहे हैं इक्वेशन थ्री के साथ, एम था वो किसके बराबर था, एम जो था एनडी के बराबर था, एन के, यानी एम जो था, देखिए एम के साथ पहले तो जोड़ेंगे हम इसको, किसको, पीएम को, और यहाँ पर एनडी था तो एनडी को जोड़ेंगे किसके साथ, पीएन के साथ, ठीक है, पीएन के साथ। तो आपको देखते हो AM plus PM, AM देखिए तो एएम प्लस पीएम ये क्या हो गया, एएम प्लस पीएम क्या होगा, एपी हो जाएगा, और एनडी प्लस पीएन वो क्या हो जाएगा, पीडी हो जाएगा। तो यहाँ से एएम जो एपी जो होगा वो पीडी के बराबर आ जाएगा। देयरफॉर आपको क्या मिलेगा, एपी जो होगा, एपी जो होगा वो पीडी के बराबर आ गया। और यही तो प्रूफ करना था, ठीक है, प्रूफ्ड हो गया।
दूसरा पार्ट प्रूफ करने के लिए क्या करोगे, नाउ एपी जो, एबी जो है वो किसके बराबर था, एबी जो है वो सीडी के बराबर था, इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दोगे इसको, therefore AP AB minus AP is equal to C minus PD. तो यहाँ से एबी में से एपी सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, देखिए एबी में से एबी में से एपी सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो पीबी मिलेगा क्या, देखिए पीबी, और यहाँ पर ए, सीडी में से पीडी सब्ट्रैक्ट कर रहे हो तो सीपी मिलेगा, तो इसमें पीबी इक्वल्स टू पीसी हो जाएगा, PB equals to PC, therefore PB to PC. Clear है क्या सभी को? तो ये पह-, दूसरा पार्ट प्रूव हो गया और यहाँ से पहला पार्ट प्रूव हो गया। सभी को क्लियर है? राइट, यस और नो? चलिए और लोग, अंशु, अनुष, अनुष्का ने रिप्लाई कर दिया, फराज, विनायक, आगाम्या, नो क्लियर है तो आगे बढ़े हम। चलिए गुड, अब आगे देखते हैं example three, example three, sorry question number three, ये सभी ले, अ, सभी लोगों ने कर लिया है क्या question number three? Question number three तो नहीं बताना होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री भी सेम टाइप का है। अ, देखिए मैं हिंट दे देता हूं एक बार। कह रहा है कि if two two equal chords है of a circle within the center of the, prove that the point of intersection of the center makes equal angles with the, with the chord. ठीक है, इसका मैं फिगर बना दे रहा हूं। देखिए फिगर कुछ इस टाइप का होगा कि सपोज कीजिए कि ये एक सर्कल है, ये एक सर्कल है, इस सर्कल पे अगर कोई हम कॉर्ड ले रहे हैं, यहाँ पर एक कॉर्ड लिया हमने, ठीक है, ये दूसरा कॉर्ड लिया हमने, दोनों कॉर्ड का लेंथ इक्वल है, यहाँ पर कोई सेंटर होगा तो सें-, सेंटर से कोई लाइन पास करा दो, सेंटर से ये एक लाइन पास करा दिया, ठीक है। अब नाम लिख लेते हैं इसका, इसका नाम ए बी है और इसका नाम सी डी है। ये किसी पॉइंट पी पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इसको दूसरे कलर पी इससे हमने शो कर दिया। यहाँ पर कहीं मान लीजिए सेंटर होगा, तो आपको दिखाना है कि ये वाला एंगल जो है इस वाले एंगल के बराबर हो जाएगा। कुछ करना नहीं है, बस यहाँ पर एक सेंटर ड्रॉ कर देना है, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देना है आपको, यहाँ से भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देना है आपको, ठीक है। अब चूंकि इक्वल कॉर्ड, इसका नाम एम रख दीजिए, इसका नाम, नाम एन रख दीजिए, जै, जैसा वहां पे किया था। और ले लीजिए, देखिए हम इन शॉर्ट कर दे रहे हैं, इन राइट ट्रायंगल, यहाँ पर ओ नाम दे दीजिए, तो हम लिख सकते हैं in triangle what O M P and triangle O N O N P, O N P. आप कह सकते हैं कि ओ एम जो होगा वो ओ एन के बराबर होगा। अगेन क्यों? क्योंकि ओ एम और ओ एन इक्वल इसलिए होगा क्योंकि दोनों इक्वल कॉर्ड हैं, इक्वल कॉर्ड हैं तो इक्विडिस्टेंट फ्रॉम सेंटर होंगे। ये बराबर हो गया, ओ पी बराबर ओ पी हो जाएगा, ओ पी बराबर ओ पी हो जाएगा। तो और यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि एंगल ओ एम पी जो होगा वो एंगल ओ एन पी के हो जाएगा, and this is each of 90 degree. और ये कंस्ट्रक्शन का पार्ट था, तो जैसे ही ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होंगे बाय आरएचएस क्राइटेरिया से, तो आप इसे इसके किसी भी कॉरेस्पॉन्डिंग पार्ट्स को इक्वल दिखा सकते हो। Therefore angle O P A is equals to angle O P D हो जाएगा, ठीक है। That means ये एंगल इस एंगल के बराबर हो गया। क्लियर है क्या सभी को? तो मैंने ऐसे ही हिंट करके बता दिया, अच्छा क्वेश्चन था इसीलिए। चलिए ये वाला देखिए, इसमें बताइए किसको कौन सा पूछना है। क्वेश्चन नंबर 4 5 6 में से, क्वेश्चन नंबर 4 5 6 में से राइट योर डाउट्स। पांच नंबर, पांच नंबर, फाइव फाइव, और किसी को 6 नंबर भी ठीक है। हाँ दोनों अच्छे से। अच्छा क्वेश्चन नंबर 4 कैसे किए हो, कोई एक बताएगा? विनायक आप बताओ क्वेश्चन नंबर 4 को कैसे किए हो?
Sir, first construction. Sir, I draw a perpendicular on line L, that is OL on perpendicular line L. And we know that the perpendicular from the center of the circle to the chord bisects the chord.
Hmm.
Now BC is the chord of smaller circle and OL is perpendicular to BC.
Good,
Therefore, BC is equal to LC. This is equation 1. Again, AD is the chord of bigger circle and OL is perpendicular to AD. Therefore, AL is equal to LD. Second, this is second equation. Subtracting first, uh, first equation from second equation, we get AL minus BL is equal to LB minus A is equal to AB is equal to CD.
well done, well done, well done, good, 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 well done. चाहिए, सही एक्सप्लेनेशन है। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। कह रहा है कि 3 girls Reshma, Salma and Mandeep, 3 girls Reshma, Salma and Mandeep are playing a game by standing on a circle of radius 5 metre drawn in a park. ठीक है, कह रहे कि 5 सेंटीमीटर सर्कुलर पार्क में, सर्कुलर पार्क में रेशमा, सलमा और मनदीप नाम की 3 गर्ल्स हैं, वो स्टैंड की हुई हैं। ठीक है, Reshma throws a ball to Salma, Salma to Mandeep and Mandeep to Reshma. If the distance between Reshma and Salma, Reshma and Salma और and between Salma and Mandeep is 6 centimetre, sorry 6 metre. What is the distance between Reshma and Mandeep? Reshma and Mandeep. तो ये कुछ इस टाइप का है भाई कि सपोज कीजिए कि ये एक सर्कुलर पार्क हो, ये एक सर्कुलर पार्क हो, तो पहले रेशमा को हम यहाँ पे आर से प्लेस कर देते हैं, सलमा को, रेशमा सलमा एक साथ कह रहा है कि रेशमा और सलमा, और सलमा एंड मनदीप दोनों इक्विडिस्टेंट हैं, तो जो डिस्टेंस यहां से यहां का होना चाहिए रेशमा से सलमा के बीच, यहां से रेशमा से सलमा के बीच जो डिस्टेंस होना चाहिए, ठीक है, ये वही डिस्टेंस होना चाहिए किसका किससे, सलमा से, ये देखिए ये सलमा है, एस से हमने ले लिया इसका नाम, और मनदीप को एम से नाम दे दिया है, ठीक। और कह रहा है कि दोनों इक्विडिस्टेंट है भाई, क्योंकि ये 6 सेंटीमीटर है, ये भी सॉरी 6 मीटर है, ये भी 6 मीटर है, तो रेशमा और मनदीप के बीच का जो डिस्टेंस होगा ये कुछ इस ये वाला हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, ब्लू से इसको कर देते हैं, वो ये वाला हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, तो इसका नाम y मान लेते हैं, लेट चाहे गिवन है, गिवन है डिस्टेंस, डिस्टेंस या ए बी से फिर लिखते हैं ना, given R S equals to S M and this equals to what, 6 metre. Radius जो दिया हुआ है, रेडियस, रेडियस वो दिया हुआ है 5 मीटर, रेडियस 5 मीटर दिया हुआ है। अब चूंकि हम देखेंगे सिंस आर एस जो है वो एस एम के बराबर है, ठीक है, तो या हम ऐसे नहीं ऐसे लिखेंगे, in triangle R S M, R S M triangle में हम देख रहे हैं कि आर एस जो है, आर एस जो है वो क्या हो रहा है, this equals to ये एस एम है, ठीक है, ये गिवन है भाई, ये कैसे है, ये गिवन है। तो इसका मतलब कि देयरफॉर ये जो ट्रायंगल हमें मिला है, triangle R S M is an, is an isosceles triangle. क्या होगा, आइसोसेलस ट्रायंगल हो जाएगा भाई, आइसोसेलस ट्रायंगल हो जाए। किसी को कोई डाउट क्या है इसमें कि आइसोसेलस कैसे हुआ? ठीक है, तो इसका मतलब कि अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, अगर यहां से हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो ये अपोजिट साइड को बाइसेक्ट करेगा। ये क्लियर है क्या? तो अब हम क्या करने जा रहे हैं, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करने जा रहे हैं। एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो ये बाइसेक्ट करेगा इसको। क्या करेगा, यानी ये वाला जो पार्ट होगा इस वाले पार्ट के बराबर होगा और ये हमेशा सेंटर ऑफ the circle से पास करेगा, ओ से पास करेगा। ठीक है, ये स्टेटमेंट क्लियर है क्या भाई? ये स्टेटमेंट क्लियर होना चाहिए। तो लिखेंगे देयरफॉर, लिखेंगे, अ, now Now therefore, therefore the perpendicular, the perpendicular bisector, bisector of angle B, of angle, uh, sorry, angle B नहीं, angle S ना, the perpendicular from B कर देते हैं, B bisects, bisects the chord RS, bisects the chord लिखना चाहिए था, bisects the chord RS, ठीक है, bisects the chord RS। अब जैसे ये बाइसेक्ट कर रहा है, that means ये R S O जो है वो सेंटर ऑफ द सर्कल से पास करना चाहिए। It means that, it means that, it means that SO passes, passes through the center, through the center of the circle, center of the circle से पास करना चाहिए, ठीक है भाई, क्योंकि हमने देखा था को-, कोई भी लाइन जो क्या कर रहा है, कॉर्ड को बाइसेक्ट कर रहा होता था, वो सेंटर ऑफ द सर्कल से पास करता था, ठीक है। अब हमें निकालना क्या है, distance between, uh, Reshma and Mandeep, Reshma और मनदीप के बीच निकालना है। Now let कि आर एम जो होगा, ये कुछ मान लीजिए, ये क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। आर एम जो है, अच्छा बी एस ना चाहिए था, sorry sorry, thank you, B नहीं, इसको, इसका नाम क्या देना चाहिए था, एस ना, एस। हम लोग ट्रायंगल, ट्रायंगल बी समझ जाते हैं, ठीक है। तो ये बी हमने एक्चुअली ए बी सी समझ लिया था, तो एस को हमने बी दे दिया था नाम, ठीक है। आर एम को मान लेते हैं, आर एम इसका कुछ नाम दे दीजिए, क्योंकि आर एम को पूरा एक्स मान लेते हैं, एक्स बाई टू लिखना, टू एक्स मान लीजिए। आर एम को क्या मान लेते हैं, टू एक्स मान लेते हैं। तो ये वाला जो पार्ट होगा ये सिर्फ एक्स हो जाएगा, इसका कुछ नाम दे दीजिए, इसका नाम पी दे देते हैं भाई, इसका नाम क्या देते हैं, पी दे देते हैं। तो इसका मतलब कि ए पी जो होगा एक्स होगा। तो अब आते हैं इसको इससे ज्वाइन कर लेते हैं, इसको इससे ज्वाइन कर लेते हैं। और चूंकि अभी हमें पता हो गया कि ये परपेंडिकुलर है और यहाँ ये दिया हुआ है कि फाइव सेंटीमीटर है, इसका नाम टोटल ओएस जो होगा, ओएस जो होगा वो फाइव होगा क्या भाई? इसमें तो कोई डाउट है क्या? क्योंकि ओ, ओ आर, ओ एस और ओ एम में तीनों क्या हो जाएंगे, रेडियस हो जाएंगे, रेडियस हो जाएंगे सर्कल के, तो ओ एस इतना होगा। अब हम मान लेते हैं कि लेट, एक ये भी यूनिट मानना पड़ेगा कि ओपी जो है, ओपी ये वाई हो गया, ओपी जो है वो वाई हो गया, तो इसका मतलब कि एसपी जो होगा वो फाइव माइनस वाई हो जाएगा। क्लियर है कि अगर इतने को हमने ओपी को वाई माना तो टोटल फाइव है, तो ये एसपी जो होगा वो फाइव माइनस वाई हो जाएगा। इतने तक क्लियर है तो बताइए आगे बढ़े अब। राइट यस और no everyone, everyone please write yes और नो। चलिए सही है। तो अब आते हैं पहले इस छोटे वाले ट्रायंगल में, in right triangle, in right triangle O P R, O P R, O P R में, ठीक है, राइट ट्रायंगल ओ पी आर में आते हैं तो हम कह सकते हैं कि अगर ये ओ पी आर है तो देखो ये ओ आर जो होगा, ओ आर का स्क्वायर, ओ आर का square this equals to O P का स्क्वायर प्लस आर पी का स्क्वायर, आर पी का स्क्वायर, ये कह सकते हैं भाई। तो अगर ये कहेंगे तो हम कहें, हमें कहना पड़ेगा कि x square plus y square equals to five का square, therefore x square plus y square इसकी वैल्यू जो है हमें ट्वेंटी फाइव मिल जाएगी। ये हमारे पास एक नंबर आया, इक्वेशन नंबर वन। अब हम चलते हैं इस वाले ट्रायंगल में, देखिए जिस ट्रायंगल को हम मार्क कर रहे हैं इस वाले ट्रायंगल में चलते हैं, ये भी एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा, यहाँ नब्बे डिग्री होगा, तो हम कह सकते हैं in right angle triangle, in right triangle S P या आर पी एस में, R P S, in, in right triangle R P S, देखिए तो यहाँ पे आर पी एस में यहाँ पे कह सकते हैं आर पी का स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर और ये R P plus, P S, R P का स्क्वायर plus P S का स्क्वायर, ये जो होगा आर एस का स्क्वायर हो जाएगा, आर एस का स्क्वायर। आर पी का स्क्वायर कितना हो जाएगा भाई, ये हो गया एक्स स्क्वायर, एस पी कितना होगा या पी एस, ये फाइव माइनस वाई था तो फाइव माइनस वाई का होल स्क्वायर, और ये हमें मिल गया कितना, आर एस का स्क्वायर सिक्स का स्क्वायर मिल गया ये। अब देखिए तो ये यहाँ से इसको ब्रेक कर लीजिए, ये मिल गया एक्स स्क्वायर, ये मिल गया twenty five minus ten y plus plus y square, और ये वैल्यू मिल गया थर्टी सिक्स। अगर इसको थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे आप तो देखिए x square plus y square को पहले रख लीजिए, ठीक है, प्लस ट्वेंटी फाइव हो गया, माइनस टेन वाई हो जाएगा, और ये आपको मिल गया थर्टी सिक्स। तो यहाँ से देखिए तो ये x square plus y square ये तो ट्वेंटी फाइव है ना भाई, तो यहाँ पे हमने लिख दिया ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी फाइव, ये देखिए इतने की value x square plus y की वैल्यू ट्वेंटी फाइव, और ये माइनस थर्टी सिक्स इस साइड लेके आ जाइए और टेन वाई इस साइड लेके आ जाइए, टेन वाई, ठीक है। यहाँ पे हमने किसका यूज कर लिया, यूजिंग फर्स्ट, यूजिंग फर्स्ट एक का इक्वेशन एक का यूज कर लिया। ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव ये कितना हो गया, थर्टी हो गया ना भाई, तो ये हो जाए फिफ्टी हो गया, फिफ्टी माइनस थर्टी सिक्स ये हो जाएगा फोर्टीन, टेन से डिवाइड कर दीजिए, ये हो गया y। तो आपको y की जो वैल्यू मिल गया, y की वैल्यू वो मिल गया सेवन बाई फाइव। हमें टू एक्स निकालना है, हमें क्या निकालना है, टू एक्स निकालना है। तो देखिए तो यहाँ पे y की वैल्यू रख देंगे, फ्रॉम फर्स्ट, फ्रॉम फर्स्ट पहले इक्वेशन में जाते हैं, x square plus y square, y square की वैल्यू वहां पे रख देंगे, तो देखिए तो forty nine by twenty five हो जाएगा क्या, and this equals to twenty five. तो यहां से हम ये कह सकते हैं कि एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू है वो हमें मिल जाएगी पच्चीस माइनस उनचास बाई पच्चीस, उनचास बाई पच्चीस। ये एलसीएम लेंगे तो पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस इंटू पच्चीस six twenty five, six twenty five minus forty nine divided by twenty five, divided by twenty five. तो ये आपको मिल जाएगा x square equals to five seventy six divided by twenty five. This implies square root ले लेंगे तो पाँच सौ छिहत्तर का स्क्वायर रूट चौबीस हो जाएगा और ये हो गया पाँच। तो x की जो वैल्यू होगी वो कितना हो जाएगा, ये फोर पॉइंट एट आ गया, फोर पॉइंट एट मीटर। तो डिस्टेंस बिटवीन क्या था, distance between Reshma and Mandeep, and Mandeep. ये कितना था भाई, ये क्या था, टू एक्स हमने माना था, टू एक्स, और ये मिल गया two into four point eight, this will be nine point six. Clear है क्या सभी को? क्लियर हुआ सभी को? राइट यस और नो एवरीवन। अगम्या का हो गया, अंशु, अनुष्का आपका, विनायक आप, चलिए तो क्लियर है भाई सबका। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा था, क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि भाई एक सर्कुलर पार्क है, इसमें भी एक सर्कुलर पार्क है of radius twenty metre, radius twenty metre is situated in a colony. किसी कॉलोनी में ट्वेंटी मीटर रेडियस का एक सर्कुलर पार्क है। Three boys Ankur, Saeed and David are situated at equal distance on its boundary, ठीक है, each having a toy telephone in his hands to talk each other. Find the length of the string of the each phone. ठीक है, ये कुछ कह रहा है कि भाई ये कुछ इस टाइप का है। चलिए एक और ले लेते हैं। ये कह रहा है कि सपोज कीजिए कि आपके पास एक सर्कल है, सर्कुलर पार्क है, ठीक है। अब सर्कुलर पार्क है तो जो भी जितने लोग हैं, जो तीन लोग हैं, तीनों इक्विडिस्टेंट है भाई। सपोज कीजिए कि एक यहां पर है, एक यहां पर है, देखिए एक यहां पर है, एक यहां पर है और एक यहां पर है। तो ये क्या होंगे, अगर ये इक्विडिस्टेंट हैं तो ये आपस में अगर ज्वाइन करते हैं, इसका नाम ए बी सी रख दो। अगर ये ए है, ये बी है और ये सी है, प्लेसिंग आप मान लीजिए कि जो भी अंकुर, सईद और जो भी तीन लोग हैं उनके डिस्टेंस को मान लीजिएगा। तो डिस्टेंस दिया हुआ है कि सभी लोग इक्वी डिस्टेंस हैं, तो गिवन है आपको, गिवन है कि ए बी जो है, ए बी वो किसके बराबर होगा, वो होगा बी सी के, और ये बराबर होगा ए सी के, ठीक है। देयरफॉर ये ट्रायंगल ए बी सी आपको मिलेगा, जो ए बी सी वो क्या होगा, is an Equilateral triangle. ये क्या हो जाएगा? इक्विलेटरल, इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा भाई, ठीक है, इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। और इक्विलेटरल यही डिस्टेंस पूछ रहा है, मान लीजिए कि इसका साइड लेंथ ए हो, तो ये जब ए सभी इक्वल है तो मान लेते हैं कि ये ए यूनिट के बराबर हो, यानी ए मीटर हो, ठीक है। इसका रेडियस जो है वो दिया हुआ है, तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं। यहाँ से अगर हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो अगेन देखिए ये परपेंडिकुलर क्या होगा, इसको टू इक्वल हाफ में डिवाइड करेगा। अगर हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया तो ये जो पार्ट होगा इस पार्ट के बराबर होगा। अब चूँकि ये एक तरह का कॉर्ड भी है और ये लाइन जो है वो क्या कर रहा है, इसको टू इक्वल हाफ में डिवाइड कर रहा है, तो यहाँ पर कहीं पर ये अगर सेंटर होगा तो वो सेंटर से भी पास कर रहा होगा, ठीक है। तो क्लियर है क्या ये, ये लाइन लिखेंगे, the perpendicular, the perpendicular, the perpendicular from A, from A bisects the opposite, bisects, bisects the opposite side, opposite side कौन सा, BC, therefore, therefore line AB जो हो, line AD, therefore line AD, AD कौन सा है, परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया तो इसको बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक है। अगर आइसोसेलेस की प्रॉपर्टी है तो ये एक प्रॉपर्टी है किसका, इक्विलेटरल ट्रायंगल का एक प्रॉपर्टी है। Therefore line AD must passes through, must passes through, through the centre of the circle, <coughs> centre of the circle, centre of the circle से जरूर पास करना चाहिए। अब देखिए यहाँ से हमने पास करा दिया, ठीक है। तो अब देखिए आप जानते हो कि ये एक तरह का सरकम, देयरफॉर ये ओ जो होगा, O, therefore O is, is the circumcentre, is the circumcentre circumcentre of triangle of the triangle what ABC, triangle ABC। और ये एक तरह का एडी जो होगा मीडियन हो जाएगा। Therefore AD is a is a median. अच्छा चलिए एक फॉर्मूला बताइए तो, अगर कोई इक्विलेटरल ट्रायंगल है, कोई एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में परपेंडिकुलर हाइट का फॉर्मूला क्या होता है अगर उसका साइड लेंथ ए हो तो? Write your answer, chat section में सभी लोग आंसर रिप्लाई कीजिए कि अगर किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल का साइड ए हो, किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल का साइड ए हो, तो उससे अगर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो उस परपेंडिकुलर की हाइट क्या होगी? अनुष्का, अंशु, आयुष, फराज, सिर्फ यस करने से क्या आप आंसर रिप्लाई करना है? अनम्यूट करके आंसर रिप्लाई कर सकते हो कोई भी। अनुष्का आप बताओ, अंशु आप बताओ। ओके देखिए यहाँ पे फॉर्मूला लिख लीजिए, अदरवाइज ये लंबा प्रोसेस करना पड़ जाएगा। ये फॉर्मूला वैलिड, किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल में परपेंडिकुलर हाइट जो होता है वो root three by two into side होता है, root three by two into side, ठीक है। किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए ये सिर्फ अवेलेबल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए। तो लिखेंगे कि since, since AD is equal to क्या हो जाएगा, root three by two into side A, ठीक है, ए। और दूसरा हम ये जानते हैं कि सरकम, अगर ये, ये क्या है, ये सरकम सेंटर है और ये एक मीडियन है, तो मीडियन जो है two is to three ratio में डिवाइड करता है। सरकम सेंटर जो है मीडियन को two is to three ratio में डिवाइड करता है। इसका मतलब ये जो कि इसका मतलब ये हुआ कि ये O A length, O A length जो होगा, अगर ओ ए लेंथ की अगर हम बात करेंगे तो ये टू बाई थ्री होगा, टू बाई थर्ड पार्ट होगा किसका, एडी का। ये क्लियर है क्या? ये, ये भी लाइन कि ये एक प्रॉपर्टी होती है कि मीडियन जो होता है, सॉरी सरकम सेंटर जो होता है मीडियन को two is to three ratio में डिवाइड करता है, two is to three ratio में डिवाइड करता है। तो एओ की जो वैल्यू होगी वो टू बाई थ्री एडी हो जाएगी, ठीक है। तो ओए जो है, या इसका मतलब कि एडी जो है वो हम लिख सकते हैं एडी को three by two times of, देखिए ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा एओ, और ओए जो एओ जो होगा वो रेडियस है, तो एओ की वैल्यू लिख दें यहाँ से थ्री बाई टू, और एओ की जो वैल्यू आएगी वो ट्वेंटी दिया हुआ है, रेडियस कितना दिया हुआ है इसका, ट्वेंटी दिया हुआ है, तो इसका मतलब ये ट्वेंटी को इससे काट दीजिए टेन टाइम्स में, ये हो जाएगा थर्टी, ये कितना हो जाएगा थर्टी मीटर हो जाएगा। तो यहाँ पे एडी की वैल्यू थर्टी रख देंगे तो thirty equals to root under three by two into A, तो यहाँ से ए की वैल्यू जो होगी वो मिलेगा टू इधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा तो two into thirty divided by what, root under three. तो हम कुछ इधर लिख दे रहे हैं, इधर इरेज करके लिख दे रहे हैं, इस कैलकुलेशन को यहाँ पे करते हैं तो क्या हो जाएगा हमारे पास ए की वैल्यू जो मिल जाएगा वो sixty by root under three metre हो जाएगा। अब रूट अंडर थ्री से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो sixty divided by root under three into root under three divided by root under three, नीचे root under three root under three से मल्टीप्लाई होके थ्री हो जाएगा, तो sixty by three into root under three, तो ये ट्वेंटी टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा, तो आपका आंसर जो आ जाएगा फाइनल ट्वेंटी रूट अंडर थ्री। तो इसमें साइड लेंथ जो होगा वो twenty root under three metre होगा। सभी को क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी याद रखेंगे कि परपेंडिकुलर हाइट का जो फॉर्मूला होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल में root three by two into A होता है, that mean side length, ठीक है। और मीडियन जो होता है two is to three ratio में डिवाइड होता है। क्लियर होना चाहिए भाई। सॉरी टू is to three मैं बोल रहा हूँ, two is to one ratio में डिवाइड होगा ना, गलत बोल रहा हूं मैं, टू इज टू, ओ पूरा इरेज हो गया, चलिए ये तो थोड़ा सा एरर हो गया, ये टू इज टू वन में डिवाइड होगा। किसमें डिवाइड होगा? टू इज टू वन में, टू इज टू वन में डिवाइड होगा, तब तो जाकर ये अगर इसका लेंथ हम निकालेंगे तो अगर एओ की अगर हम बात करेंगे तो ये टोटल दो तिहाई है, ठीक है, तीन पार्ट का दो पार्ट है, तो two by three into A D हो गया। Sorry two is to one ratio में डिवाइड होता है, टू इज टू थ्री मैं बोल रहा था सब। क्लियर है क्या सभी को? राइट यस और नो? ठीक है, तो ये प्रॉपर्टी याद कर लीजिएगा, और बाकी ये वाला तो प्रॉपर्टी आपको याद होगा, कोई बता नहीं रहा था भाई, ये मीडियन का तो प्रॉपर्टी याद होना चाहिए आपको कि median two is to one ratio में डिवाइड करता है। ठीक है, जैसे मान लीजिए, देखिए यहाँ पर किसी को ये डाउट हो रहा होगा कि ये हमने कैसे लिखा है, तो let me explain first. Suppose कीजिए कि नाइन सेंटीमीटर का कोई लेंथ है, नाइन सेंटीमीटर का कोई लेंथ है, ये टोटल लेंथ कितना है नाइन, और कह रहा है कि two is to one ratio में इसको डिवाइड कर रहे हैं। टू इज टू वन का मतलब कि हम क्या कर रहे हैं, पहले तीन मीटर, तीन मीटर और तीन मीटर में हमने इसको क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। तो टू इज टू वन का two is to one ratio अगर हम लेते हैं तो इसका मतलब कि इसका हमने three plus three six, six metre लिया और इसका कितना लिया, थ्री मीटर लिया, तब तो जाके मिलेगा। तो ये अगर हमें सिक्स चाहिए होता तो ये कैसे मिलता? इसका मतलब कि हमने टू बाई पूरे तीन भाग का दो भाग लिया है इंटू कितना, नाइन मीटर का, तो नाइन मीटर का टू भाग, थ्री, थ्री में से दो भाग लिया। उसी तरह यहाँ पर भी टू पार्ट लिया हमने, एओ जो है, एओ ये टू पार्ट्स है आउट ऑफ थ्री, ठीक है, और किसका है, ये पूरे एडी का, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों ने इसका यूज किया हुआ है। अब देखते हैं ये थ्योरम 10.8 मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम आपके इस चैप्टर का, मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम, वहां पे भी लिखा और यहाँ पे भी लिख देते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम होगा, ठीक है। कह क्या रहा है ये थ्योरम, ये कह रहा है ये थ्योरम कि the angle subtended by an arc at the centre is double, is double the angle subtended by it at any point on the remaining part of the circle. इसका मतलब ये कह रहा है कि अगर कोई आप एक आर्क लेते हो, सपोज कीजिए ये आर्क एपी, तो देखिए यहाँ पर हमने तीन फिगर इसलिए बताया हुआ है क्योंकि कह रहा है कि the angle subtended by any arc, ठीक है, किसी भी आर्क के, तो आर्क तीन टाइप के हो सकते हैं। इधर आर्क हमारा माइनर हो सकता है, तो ये माइनर केस का, ये माइनर केस के लिए लिया हुआ है, ये माइनर आर्क है, यहाँ पर माइनर आर्क है। यहाँ पे आर्क हमारा सेमी सर्कल भी हो सकता है, तो दूसरा हमने सेमी सर्कल लिया हुआ है। और आर्क हमारा क्या हो सकता है, मेजर आर्क भी हो सकता है, तो ये मेजर आर्क के फॉर्म में ये जो डिस्कशन है मेजर आर्क के लिए लिया हुआ है। तो तीन तरह के आर्क होते हैं, ठीक है, तीनों ही केसेस में हमने ये डिस्कस किया हुआ है। तो देखिए तीन आर्क है, तो कह रहा है कि कोई भी आर्क जो एंगल बनाता है कहां पर, सेंटर ऑफ the circle पे, सर्कल के सेंटर पे जो एंगल बनाया, कौन सा एंगल बनाया है यहाँ पर, एंगल पी ओ क्यू। ये जो एंगल होगा हमेशा, वो कह रहा है कि the angle subtended by any point on the remaining part. Remaining part का मतलब कि जिस आर्क को आपने लिया, किस आर्क को लिया है, पी क्यू आर्क को, तो पी क्यू आर्क के रिमेनिंग पार्ट यानी कि पी क्यू आर को छोड़कर, यानी कि इस यहां से यहां आपको पॉइंट नहीं लेना है, यहां से यहां पॉइंट छोड़कर इसके बाहर कोई भी पॉइंट ले, यहां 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 कहीं पर भी, ठीक है, कहीं पर भी अगर हम कोई पॉइंट लेते हैं तो उस पॉइंट पर अगर कोई एंगल सबटेंड होगा, तो देखिए अगर हमने पॉइंट ए लिया है रिमेनिंग पार्ट में, तो यहाँ पर एंगल कौन सा बन रहा है, P A Q, angle P A Q. तो कह रहा है कि ये वाला जो एंगल है इस वाले एंगल का हमेशा दुगना होगा, यही प्रूफ करना है आपको। क्लियर हुआ क्या ये स्टेटमेंट? स्टेटमेंट क्लियर है सभी को? यहां पर भी एंगल पीक्यू, पीक्यू के द्वारा एंगल बना, कौन कौन सा है, ये वाला, तो एंगल इसके रिमेनिंग पॉइंट कहां पर है, ए, तो यहां पर भी एंगल पी ओ क्यू जो होगा वो टू टाइम्स होगा एंगल पी ए क्यू का भी, और सेम यहां पर भी, ठीक है। यहां पर देखिए एंगल पी ओ क्यू दो, दो एंगल है, लेकिन हमें ये वाला एंगल लेना है, तो आपको रिफ्लेक्स एंगल पी ओ क्यू लेना होगा, क्योंकि यहाँ पर ये 180 डिग्री से ज्यादा हो जा रहा है, तो आपको बोलना पड़ेगा रिफ्लेक्स एंगल पी ओ क्यू। देखिए एक बार और बता देते हैं हम, कह रहा है कि the angle subtended by an arc at the centre, ठीक है, किसी भी आर्क के द्वारा सेंटर पे जो एंगल बन रहा है, ठीक है, आर्क कितने तरह के हो सकते हैं भाई, तीन तरह के हो सकते हैं। एक आर्क हो सकता है कि माइनर आर्क हो सकता है, तो यहां पर जो सेंटर पे जो एंगल बना है, कौन सा एंगल बना, angle P O Q, P O Q, ये वाला angle. Same semi circle arc हमारा सेमी सर्कुलर भी हो सकता है, तो इस एंगल में P O Q that means एक लीनियर एंगल बनेगा वन, और यहाँ पर जो बनेगा दो एंगल बन रहा है, एक देखिए रेड कलर से दिखा रहे हैं, ये भी एंगल POQ होगा और ये भी एंगल POQ होगा ब्लैक वाला। लेकिन आपको कौन सा आर्क लिया आपने, मेजर आर्क लिया है, तो मेजर आर्क के द्वारा जो सेंटर पर एंगल बना है वो ब्लैक से हमने जो दिखाया है वो बना है, तो यहाँ पर रिफ्लेक्स एंगल POQ लिखना पड़ेगा। यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, रिफ्लेक्स एंगल P, POQ, यानी कि रिफ्लेक्स एंगल दो तरह का POQ बन रहा है, लेकिन हमें रिफ्लेक्स एंगल लेना है। तो कह रहे हैं कि ये जो एंगल बन रहा है सेंटर पे इस आर्क के द्वारा, ये दुगना होगा किससे, इस आर्क के रिमेनिंग पार्ट, रिमेनिंग पार्ट की मतलब ये नीचे वाला पार्ट छोड़ के ऊपर वाले पार्ट पे कोई भी एक पॉइंट ले रहे हैं। सपोज कीजिए कि यहाँ पर अगर एक पॉइंट ए ले लिया तो इस पॉइंट के द्वारा जो एंगल बन रहा है इस आर्क से PAQ, ये वाला, ये जो होगा इस सेंटर का हमेशा, सेंटर वाले एंगल का हमेशा आधा होगा, या हम कन्वर्ज वे में कह सकते हैं कि सेंटर का एंगल जो होगा ये सरकमफरेंस के एंगल का दोगुना होगा। आगाम्य आप क्लियर हुआ? आगाम्य गुड। तो देखिए हम लोग लिखेंगे, क्या क्या लिखेंगे कि let, let C O R be a, be a circle, be a circle in which, in which arc, in which arc PQ subtend, subtend, subtended, subtended an angle, an angle, कौन सा angle, angle POQ, angle POQ at the center O, at the center O, and, and, and on the remaining part of the circle, and on, and on the remaining, and on the remaining, on the remaining part of the circle, of the circle.
it subtends it subtends subtends an angle, an angle, कौन सा angle? Angle P A Q, P A Q at the point A, at the point A on the circumference, on the circumference नहीं भी लिखेंगे तो काम चल जाएगा क्योंकि सर्कमफेरेंस पर ही बोल रहा है, सर्कमफेरेंस, ठीक है। ये नहीं भी लिखते तो हमारा काम हो जाता, ठीक है। अब प्रूफ क्या करना है? We need to prove that, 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 क्या हमें प्रूव करना है कि एंगल पी ओ क्यू, ये जो एंगल है ये ट्वाइस हो एंगल पी ए क्यू के, पी ए क्यू के। कंस्ट्रक्शन में देखिए, कंस्ट्रक्शन लिखेंगे join, join A O and, देखिए क्या किया हमने, ए को सेंटर ऑफ द सर्कल से ज्वाइन किया है ए ओ और एक्सटेंड किया है अप टू पॉइंट बी, ठीक है। Join A O and extends, extend it to point B, to point B, ठीक है। कंस्ट्रक्शन ये प्रूफ में आ जाते हैं, यही हमारे पास कंस्ट्रक्शन था। प्रूफ में लिखना पड़ेगा कि हम इस थ्योरम को तीन डिफरेंट केसेस में क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे। लिखेंगे we will prove, we will prove the theorem, the theorem in three different cases, in three in three different in three different different cases. कौन कौन से केसेस होंगे भाई? First, first when arc PQ is minor, is minor. दूसरा when arc PQ is semicircle, is semicircle, and third, and third when, when arc PQ, PQ is major. Arc PQ क्या हो? मेजर हो। ठीक है, अब आते हैं केस वन को स्टडी करते हैं। केस वन, केस वन में देखते हैं कि यहां पर देख रहे हैं कि ये जो एंगल होगा B O Q, B O Q ये वाला, या पी ओ क्यू देखते हैं, पी ओ बी, इस वाले एंगल को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, पहले वाले फिगर को देखिए। इस वाले एंगल की अगर हम बात करें, मान लो पॉइंट बी यहां पर है भाई, बी को बी तक एक्सटेंड किया गया है, तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो एंगल पी ओ बी जो होगा वो क्या हो सकता है? वो हो सकता है कि ये एंगल और इस एंगल के सम के बराबर होगा क्या? इस एंगल और इस एंगल के सम के बराबर। एवरीवन प्लीज कंफर्म it, क्या मैं जो बोल रहा हूं वो सही बोल रहा हूं? राइट यस और नो, कि angle POB this equals to angle OPA and angle OAP। Clear है क्या सभी को? राइट यस और नो एवरीवन? कैसे होगा अनुष्का बताइए तो, कैसे होगा ये? एंगल पीओबी की value angle OPA plus angle OAP इसके बराबर कैसे होगी?
Sir, because the sum of two interior angles of a triangle equals to the exterior angle.
Well done, good. ये जो एंगल मैं बोल रहा हूं भाई पीओबी, वो एक्सटीरियर एंगल होगा इस ट्रायंगल ओपीए का, ठीक है। तो हम एक्सटीरियर एक्सटीरियर एंगल थ्योरम लगा लेंगे, एक्सटीरियर एंगल थ्योरम। तो ये एक केस के लिए नहीं, एक्चुअली हम यहाँ पे लिखेंगे ये जो बात होगा तीनों डिफरेंट केसेस के लिए होगा। तो लिखते हैं in all the three cases, in all the above, in all the above three cases, three cases, तीनों एबव थ्री केसेस के लिए। चलिए अब जो भी हम प्रूफ करने जा रहे हैं ये तीनों केसेस के लिए वैलिड होगा। हम लिखते हैं कि since, since angle POB is an exterior, is an exterior angle, exterior angle of triangle OPA, OPA का एक्सटीरियर एंगल है, देयरफॉर हम कह सकते हैं कि हमारे पास ये जो एंगल POB मिलने वाला है वो हमें मिलेगा angle OPA plus angle OAP के, ठीक है भाई। यानी कि ये वाला जो एंगल है ये हमें OPA plus OAP के बराबर मिल गया है, सम के बराबर, ठीक है। और ये बात आप कैसे लिख पा रहे हो, लिखोगे by, by exterior angle theorem, exterior, exterior angle theorem, theorem for a triangle, for a triangle, for a triangle. अब आप एक बार और देखो इसी ट्रायंगल में, in, in triangle OPA, in triangle OPA, इसी ट्रायंगल OPA में, OPA में आप देख रहे हो कि OP जो होगा वो OA के बराबर होगा क्या, क्योंकि ये दोनों रेडियस होंगे। OP जो है वो OA के बराबर होगा, क्या हो जाएगा, OP जो होगा, OP वो क्या होगा? ओ ए के बराबर होगा। और क्या होगा? ये रेडियाई है, ये क्या है? रेडियाई है, रेडियाई है। देयरफॉर आप बोल सकते हो कि इनके तो इक्वल साइड्स के अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। देयरफॉर आप कह सकते हो कि angle O P A is equal to हो जाएगा एंगल ओ ए पी। ठीक है, ये क्या लिखेंगे? Opposite, opposite sides of, sorry, opposite angles, angles of equal sides. क्या बोलेंगे? Of equal sides, of equal sides. तो अब देखिए, तो यहाँ पर हमने लिया हुआ है, यहाँ पे हमने लिखा हुआ है कि ये पीओबी की value O P A plus O A P के बराबर आ रहा है। अब देखिए ओ पी, ओ पी ए और ओ पी ए की वैल्यू ओ ए पी के बराबर आया है। देयरफॉर हम कह सकते हैं कि एंगल पी ओ बी की जो वैल्यू है वो टू टाइम्स हो जाएगा एंगल किसके? ओ ए पी के। इस ओ, ओ पी ए के जगह पे ओ ए पी रख देंगे तो हमें ओ पी ए मिल जाएगा क्या? इतना क्लियर है क्या सभी को? राइट, यस और नो एवरीवन? भाई बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, जहां पे अगर नहीं समझ में आया हो तो बता सकते हैं सभी लोग। ये स्टेटमेंट क्लियर हुआ? कोई बोल नहीं रहा है भाई, I think time हो गया इसलिए नहीं बोल रहे हो क्या? इसको कन्फ-, इसको पूरा कर लेते हैं। चलिए कंफर्मेशन आ गया। तो सिमिलरली, सिमिलरली आप यही बात इस एंगल के लिए भी बोल सकते हो। देखिए यही बात आप इस एंगल के लिए भी बोल सकते हो क्या? एंगल बी ओ क्यू के लिए, ये यहां वाला एंगल थोड़ा सा देखिए, एंगल बी ओ क्यू के लिए तो हम कह सकते हैं कि सिमिलरली एंगल बी ओ क्यू ये भी जो होगा टू टाइम्स हो जाएगा एंगल ओ ए क्यू के, ओ ए क्यू के। ये इक्वेशन टू मान लीजिए। Adding first and second, adding, adding first and second, दोनों को ऐड कर दीजिए भाई, तो आपको इस साइड मिल जाएगा एंगल बी ओ पी या P O B plus angle B O Q this equals to two times of two common निकाल लीजिए, angle O A P plus angle O A Q, ठीक है। और अगर ये देखोगे आप ध्यान से तो बी ओ पी, देखिए बी, बी ओ पी और बी ओ क्यू ये दोनों मिलके एंगल पी ओ क्यू हो जाएगा, और यहाँ पर ओ ए पी और ओ ए क्यू ये भी मिलकर एंगल पी ए क्यू हो जाएगा। तो आप अब लिख सकते हो देयरफॉर, देयरफॉर कि एंगल पी ओ क्यू ये टू टाइम्स ऑफ हो गया, टू टाइम्स हो गया एंगल पी ए क्यू के, ठीक है। तो दस, दस, दस we have proved, we have proved, proved cases first and first and second, but in case three, in case three, case three we will write, yeah we, we, we write, ये देखिए थर्ड केस में ये जो एंगल आप ले रहे हो थर्ड केस के लिए, थर्ड केस के लिए यही एंगल जो हो जाएगा पी ओ क्यू, ये रिफ्लेक्स एंगल हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्स एंगल होगा। तो थर्ड के लिए लिखना होगा, थर्ड केस के लिए रिफ्लेक्स एंगल, रिफ्लेक्स एंगल क्या P O Q this equals to, this equals to, यहाँ पे देखिए ये भी एंगल, ये एंगल क्या होगा 180 से कम मिलेगा, तो ये सिर्फ ये वाला नेम चेंज हो जाएगा, this equals to two times of angle P A Q. Thus in all the three cases, in all the three cases angle POQ is equals to 2 times of angle PAQ. Clear है क्या सभी को? सभी को क्लियर है? यही प्रूफ था, ठीक है। एक बार मैं फिर से कल रिकॉल कर दूंगा, आप एक बार पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसका प्रूफ अलग से नहीं लिखेंगे, इसी को जो लिखा हुआ है इसको एक बार रिकॉल कर देंगे and then will jump over the next theorem and the corresponding exam what corresponding exercise. तो आप एक्सरसाइज लिख लीजिए, एक्सरसाइज 10.5 होमवर्क रहेगा। अभी कल टेस्ट का प्रिपरेशन कर लीजिए, उसके बाद के लिए है। और एक जो नेक्स्ट थ्योरम है थ्योरम 10.9, ये थोड़ा सा खुद से अटेम्प्ट कीजिएगा। अगर ये आपने समझ लिया है तो वो खुद से कर सकते हैं। Attempt yourself, attempt yourself, ठीक है। ये थ्योरम है, थ्योरम 10.9, ये होमवर्क रहेगा आपका, ठीक है भाई। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye everyone.